Hello students, welcome to Magnet Brains Hindi. मेरा नाम है अवनीश त्रिपाठी। तो कक्षा बारह के भूगोल में जो एक बहुत महत्वपूर्ण चैप्टर है द्वितीयक क्रियाएँ, मानवीय क्रियाओं में जो द्वितीयक क्रियाएँ आता है सेकेंडरी एक्टिविटीज, इससे संबंधित आज चैप्टर की हम शुरुआत करेंगे। चैप्टर हमने और डिटेल में किया भी है, लेकिन हम कंसेप्ट वीडियोस में यानी छोटे छोटे कंसेप्ट में तोड़कर इस वीडियो को, इस चैप्टर को समझने की कोशिश करेंगे। उसी क्रम में आज सबसे पहला जो टॉपिक हमने लिया द्वितीयक क्रियाएँ, इसकी क्या अवधारणा है, या आप इसको प्रस्तावना के रूप में, इंट्रोडक्शन के रूप में भी ले सकते हैं कि द्वितीयक क्रियाओं का मतलब क्या है, द्वितीयक क्रियाएँ किस चीज से संबंधित हैं और इसका क्या मकसद है पूरी अर्थव्यवस्था में। ये सारी डिटेल डिस्कशन आपको कहां मिल रही है? Magnet Brains Hindi के प्लेटफॉर्म पर मिल रही है, जहां घर बैठे आप निःशुल्क शिक्षा प्राप्त कर सकते हैं कक्षा छह से बारह तक के लिए, बिना किसी पेड सब्सक्रिप्शन के या बिना किसी पैकेज को परचेज किए। तो आइए समझते हैं कि द्वितीयक क्रियाएँ क्या हैं और सेकेंडरी एक्टिविटीज से क्या मतलब है। अब देखिए, द्वितीयक क्रियाओं की जो अवधारणा है, द्वितीयक क्रियाओं का जो मतलब है, वो बेसिक मतलब इतना है कि प्राथमिक क्रियाओं के बाद जो उत्पादन हुआ है उसको और ज्यादा मूल्यवर्धन करके कोई दूसरी वस्तु बना देना जो उपयोग की जाए। थोड़ा सा समझ लेते हैं इसका कंसेप्ट भी, ठीक है, फिर मैं आपको जरूर बताता हूं। देखिए, जो क्रियाएँ हैं, जो आर्थिक क्रियाएँ हैं, जिसको बोलते हैं, जो आर्थिक क्रियाएँ हैं, अंग्रेजी में इसको बोलते हैं इकोनॉमिक एक्टिविटीज। Economic activities. अब ये मुख्यतः तीन तरह की एक्टिविटीज हैं, ठीक। पहली जुड़ी होती है प्राथमिक क्रियाएँ, प्राथमिक क्रियाएँ जिसको कहते हैं प्राइमरी एक्टिविटी अंग्रेजी में। दूसरी कहलाती है सेकेंडरी एक्टिविटी यानी द्वितीयक क्रियाएँ, बहुत महत्वपूर्ण है जिस पर आज हम बात करने वाले हैं, द्वितीयक क्रियाएँ जिसको बोलते हैं सेकेंडरी एक्टिविटीज। और तीसरी कहलाती है तृतीयक क्रियाएँ यानी जिसको बोलते हैं टर्सरी एक्टिविटीज। तृतीयक और चतुर्थक, चतुर्थक भी इसमें रहती हैं अब तो। अब देखिए, जो प्राइमरी एक्टिविटीज हैं वो क्रियाएँ जो कृषि पर आधारित हैं, जो किससे संबंधित है? कृषि। इसमें महत्वपूर्ण बात कृषि की है। कृषि से संबंधित जितनी भी क्रियाएँ होंगी वो प्राइमरी होंगी। खेती, पशुपालन, माइनिंग, क्वेरिंग, ये सारी चीजें क्या आ जाएँगी? ये प्राइमरी क्रियाएँ, प्राथमिक एक्टिविटीज आ जाएँगी। सेकेंडरी एक्टिविटी से संबंधित है विनिर्माण से, जिसको कहते हैं मैन्युफैक्चरिंग।
और तृतीयक टर्सरी एक्टिविटीज कहते हैं सेवा से, ठीक, जिसमें banking, telecommunication, commercial activities, transportation सारी चीजें आ जाती हैं। तो ये जो कृषि आधारित, ये जो कृषि पर संबंधित क्रियाएं हैं वो प्राइमरी एक्टिविटीज में आती हैं, जो विनिर्माण से संबंधित है वो द्वितीयक क्रियाएं हैं, और जो सेवा से संबंधित है वो टर्सरी है। अब ये जो विनिर्माण है इसका मतलब ये होता है कि जो कच्चा माल है उस कच्चे माल में मूल्यवर्धन या वैल्यू एडिशन करके कोई नया माल बनाना जिससे कि क्या हो, लोग उसको उपभोग कर सकें। इस पूरे प्रोसेस को हम सेकेंडरी एक्टिविटी कहते हैं या द्वितीयक क्रिया कहते हैं। आइए थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं। जैसे इस फिगर से आप समझिए, ये कॉटन के फूल है, कपास है, और इससे हमने वस्त्र बना दिया, यही है द्वितीयक क्रियाएँ। तो द्वितीयक क्रियाएँ वो होती हैं जिनके अंतर्गत प्रकृति प्रदत्त वस्तुओं का रूप परिवर्तन करके उन्हें अधिक उपयोगी, ध्यान रखिए उन्हें क्या बनाया जाता है, उन्हें अधिक उपयोगी बनाया जाता है, और इसमें क्या किया जाता है, मूल्यवान बनाते हैं, जिसको मैंने बार बार वैल्यू एडिशन। इसमें क्या महत्वपूर्ण है, वैल्यू एडिशन। यानी जैसे मान लीजिए कि ये कपास का फूल, अगर ये कपास अगर है, ये पचास रुपए का है, इस पचास रुपए के कपास को हमने मशीनों में या लूम या करघों में इस्तेमाल करके वस्त्र बना के ऐसे टी शर्ट बना दिए, तो हो सकता है ये पांच सौ रुपए के मिलने लगे। यानी हमने क्या कर दिया, इसका मूल्यवान बना दिया, इसका मूल्यवर्धन कर दिया। इन्हें गौण व्यवसाय और द्वितीयक व्यवसाय भी कहा जाता है, जैसे कपास से कपड़ा बनाना, लकड़ी से फर्नीचर बनाना। समझ में आ रही बात? तो द्वितीयक क्रियाएँ या सेकेंडरी एक्टिविटीज वो एक्टिविटी या क्रियाएँ हैं जिसमें हम क्या करते हैं कि प्रकृति से जो वस्तुएँ मिल रही हैं हमें, जो प्राथमिक क्रियाओं द्वारा सामान हम लेकर आए हैं, उन चीजों का इस्तेमाल करके, जैसे मान लीजिए कि प्रकृति में हमको लौह अयस्क या आयरन ओर मिल रहा है, उससे हम लोहा से इस्पात बनाएँगे, ये सब जो काम करते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, द्वितीयक क्रियाओं का पार्ट या द्वितीयक क्रिया कहते हैं। ये एक बेसिक डेफिनेशन है, ठीक। समस्त आर्थिक क्रियाएँ जो व्यवसाय से संबंधित हैं संसाधनों के उपयोग पर निर्भर रहती हैं, यह भी महत्वपूर्ण है। जो भी आप व्यवसाय करेंगे उसके लिए आपको रिसोर्स चाहिए और इस रिसोर्स को ही आप चेंज करके बनाते हैं वस्तुएँ। जब प्राकृतिक रूप से उपलब्ध वस्तुओं को सीधा उपयोग ना करके उनका रूप परिवर्तन करके उनको और लाभप्रद बनाया जाए और उपयोगी बनाया जाए तो उसको हम द्वितीयक क्रियाएँ कहते हैं। आ रही बात समझ में? इस प्रक्रिया को निर्माण व्यवसाय कहते हैं, है ना, यानी कि मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज की बात की जाती है। माने मान लीजिए कि अगर कॉटन है तो उस कपास को हम ऐसे इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, उसको इंडस्ट्री में, फैक्ट्री में ले जाकर करघों में इस्तेमाल करके उसको नया रूप देकर कपड़ा बना रहे हैं और ये कपड़ा बना के फिर हम इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ये जो पूरी प्रक्रिया है निर्माण व्यवसाय है, या इसको आप कह सकते हैं कि ये मैन्युफैक्चरिंग का काम कर रही है। मानव द्वारा किए जाने वाली ऐसी क्रियाएँ गौण व्यवसाय या द्वितीयक व्यवसाय कहलाती है, जिसको मैंने पहले ही बताया, ठीक है। अब इसमें क्या होता है कि अब इसको करने के तरीके अलग-अलग हो सकते हैं। ये जो प्राकृतिक रूप से उपलब्ध वस्तुएँ हैं ये कई तरीके के हो सकती हैं। हो सकता है वो कृषि से आ रही हो, हो सकता है वो खनिज वाली हो, हो सकता है वो वनों से आ रही हो। इसका अलग-अलग वर्गीकरण भी किया गया है, उस वर्गीकरण को भी हम आगे जरूर छोटे-छोटे वीडियोस में देखेंगे। तो इसका यहां मतलब यह था कि जो प्राकृतिक रूप से उपलब्ध है, जो हमारे पास मौजूद चीजें हैं, उनको हम इस बेहतर ढंग से इस्तेमाल करें। इसमें एक शब्द बहुत इस्तेमाल होता है, प्रोसेसिंग, ठीक है, जिसको हिंदी में कहते हैं प्रसंस्करण, प्रसंस्करण, ठीक है। ये प्रसंस्करण वो वो प्रोसेस है जिसमें हम उसका स्वरूप बदलते हैं, जिसमें हम परिवर्तन करते हैं रूप, और किसी भी चीज को और लाभप्रद बनाते हैं और उपयोगी बनाते हैं, ठीक है। ये क्रियाएं फिर, यानी आप कह सकते हैं कि सिंपल भाषा में मैन्युफैक्चरिंग से, विनिर्माण से संबंधित जो क्रियाएं हैं वो द्वितीयक क्रियाएं कहलाती हैं। ऐसे व्यवसायों में लोहे से, अब उदाहरण देखिए, लोहे से इस्पात बनाना यानी आयरन से स्टील बनाना, औजार यानी जो अलग अलग इक्विपमेंट से हथियार औजार बनाए जाते हैं, कपास से कपड़ा बनाना, लकड़ी से फर्नीचर बनाना, तिलहन से तेल निकालना, आटे से डबल रोटी या ब्रेड बनाना, बिस्किट बनाना, यानी जो पहले रॉ मटेरियल्स था उस रॉ मटेरियल को हमने क्या कर दिया, अब ये लोहे से इस्पात बनाना खनिज वाले से हो जाएगा, औजार बनाना लकड़ी, ये आटे से डबल रोटी ये कृषि आधारित हो जाएगा, है ना, वन, ये जो फर्नीचर बनाना वनों पर आधारित हो जाएगा। तो ये अलग अलग वर्गीकरण है, लेकिन है क्या, कुल मिला के विनिर्माण की पद्धति की बात की जा रही है, कुल मिला के मैन्युफैक्चरिंग की बात की जा रही है। इस प्रकार की द्वितीयक अर्थव्यवस्था में निर्माण उद्योग, पशु उद्योग, विशेषीकृत कृषि उद्योग सारे शामिल होते हैं। आजकल सभी विकसित देश जैसे संयुक्त राज्य अमेरिका, रूस, ग्रेट ब्रिटेन, जर्मनी, जापान में गौण व्यवसाय बड़े पैमाने पर, यानी जितने विकसित देश हैं उन वो इंडस्ट्रियल हब हैं, औद्योगिक हब के तौर पर काम कर रहे हैं, वहां पर इस तरह के उद्योग ज्यादा लगाए जा रहे हैं। अच्छा, अब ये उद्योग कई तरह के होते हैं, छोटे भी, बड़े भी, बृहद भी, और जाहिर सी बात है कि जहां इस तरह के उद्योग ज्यादा रहेंगे वहां पर डेवलपमेंट ज्यादा होगा, वो ज्यादा विकसित होंगे। और पहले से जो विकसित देश हैं बड़े बड़े, वो उन्होंने अपने यहां इस तरह का डेवलपमेंट ज्यादा कर रखा है और इस तरह के बड़े बड़े उद्योग। तो इस फिगर में भी आप देख सकते हैं लकड़ी से ये फर्नीचर बनाया गया है, ठीक है। तो ये महत्वपूर्ण जो इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन थी इस चैप्टर के प्रस्तावना से संबंधित कि भाई द्वितीयक क्रियाएं क्या हैं। तो सेकेंडरी एक्टिविटीज या द्वितीयक क्रियाएं वो क्रियाएं हैं जिनसे आप क्या कर सकते हैं, आप विनिर्माण की पूरी प्रोसेस को समझ सकते हैं। कच्चे माल का जब रूप परिवर्तन करके उसे और उपयोगी बना के अंतिम वस्तु के रूप में बनाया जाता है जिसे लोग उपयोग करते हैं, वो द्वितीयक क्रियाएं कहलाती हैं, ठीक है। तो अगले वीडियो में हम समझेंगे कि आखिर ये विनिर्माण उद्योग है क्या, इसका क्या मतलब है और ये कितने तरीके का है और इसके स्थायी होने के कारण क्या क्या है। तो अगले वीडियो में इसको आप जरूर समझिए। Magnet Brains Hindi पर कक्षा 6 से 12 तक की आपको निःशुल्क शिक्षा मिल रही है। ये निःशुल्क शिक्षा आपको मिलती रहे और और लोगों तक विधिवत पहुंचे, इसके लिए आप ज्यादा से ज्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और बिना किसी पेड सब्सक्रिप्शन और पैसे खर्च किए आप Magnet Brains Hindi पर अपनी पढ़ाई जारी रखिए, ठीक है। तो अगली वीडियो में मिलते हैं अगले कंसेप्ट के साथ, तब तक टेक केयर, गुड बाय।